Dip Electronics LAB में आपका स्वागत है दोस्तों। ये जो सारे आप आईसी देख रहे होंगे ये सारे के सारे सीआरटी टीवी का आईसी है। अगर आप सीआरटी टीवी रिपेयरिंग का काम करते हो तो ये सारे आईसी आपको ज़रूरत पड़ेगी सीआरटी टीवी रिपेयरिंग के दौरान। आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों को ये भी सवाल आ रहा होगा कि सीआरटी टीवी का काम तो दिन ते दिन कम होते ही जा रहा है, तो इस समय हम इसको लेकर क्या करेंगे। देखिए, ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है, ये वीडियो उन लोगों के लिए जो कि गांव से बिलोंग करता है और वहाँ अभी भी सीआरटी टीवी रिपेयरिंग का काम होता है, जबकि हम जिस एरिया से मैं बिलोंग करता हूँ यहाँ पे अभी भी सीआरटी टीवी का काम होता है और ये सारा आईसी जो है ये भी इस्तेमाल होते हैं सीआरटी टीवी रिपेयरिंग के दौरान। तो अगर आपको सीआरटी टीवी का कोई भी मॉडल्स का आपको मेन आईसी की ज़रूरत हो तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से परचेज़ कर सकते हो। आज के इस वीडियो के अंदर आपको ये बताऊंगा कि हमारे पास जो आईसी का कलेक्शन है ये इसका नंबर क्या है और आपको कहां से कितने रुपए से मिलेंगे, सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। इसके अलावा भी हमारे पास एसएमडी जो आईसी है ये भी आपको मिल जाएंगे, जो कि सीआरटी टीवी के अंदर ही लगे होते हैं। बहुत सारे टेक्नीशियन क्या करते हैं कि ये आईसी ख़राब होने जाने के वजह से पूरा जो किट है वही बदल देता है, लेकिन आपको पूरा किट बदलने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारे पास आईसी मिल जाएंगे, ये onida का आईसी है, ये videocon का आईसी है। ये आपको अगर परचेस करना है हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। चलिए अब मैं आपको सारे आईसी का नंबर बता देता हूँ। हालांकि मैंने इन सारे आईसी का जो नंबर है अपने वेबसाइट पर मेंशन करके रखा हूँ। फर्स्ट जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर जाके क्लिक करके देख सकते हो, सारे नंबर वन बाय वन दिया हुआ है। कौन सा आईसी किस टीवी में लगेगा, कौन सा चाइना टीवी का आईसी है, कौन सा ब्रांडेड टीवी का आईसी है, कौन सा मॉडल का आईसी है, सारे जानकारी आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। फिर भी इस वीडियो के अंदर आपको आईसी का जो लास्ट का जो नंबर होता है वो मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। सबसे पहले इन छोटे से शुरुआत करेंगे। इस आईसी का नंबर आप देख सकते हो, पूरा आईसी का नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है L A seven six eight one zero B. ये आईसी चाइना टीवी जो किट होता है उसके अंदर ये इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद हमारे पास ये भी चाइना टीवी का आईसी है जिसका पीछे जो नंबर लिखा हुआ है H A Y two two लिखा हुआ है। तो ये चाइना टीवी में लगता है, इसलिए ज़्यादा नंबर जो है इसके ऊपर लिखा नहीं है। उसके बाद अगला इसकी बात करें तो देखिए ये भी चाइना टीवी का आईसी है और इसके अंदर जो लास्ट में क्या है V three three A zero four लिखा हुआ है। उससे पहले T D A one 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 zero five P S V three three A zero four number का ये आईसी है। ये भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। हमारे यहाँ पे जितने भी आईसी रखा हुआ है सारे आपको ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। ये जो आईसी है आपको दिखने को मिल रहा होगा, इसका नंबर सीधा सीधा T D A one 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 zero five P S A T six इसका नंबर है। ये भी आपको ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। और प्राइस की बात करें तो आप ऑनलाइन जाके चेक कर सकते हो, क्योंकि ये सारे जो पार्ट्स होते हैं वो कभी कम भी हो जाता है दाम, कभी ज़्यादा भी हो जाता है, इसलिए वीडियो के अंदर नहीं बताता हूँ कोई भी पार्ट्स का नाम। उसके बाद ये जो आईसी है देख रहे होंगे, ये सैमसंग जो ओरिजिनल किट होता है या ओरिजिनल सीआरटी टीवी होता है उसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है। इसका नंबर आप साफ साफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है T D A nine three eight one P S N three three one nine five nine इसका नंबर है, जो कि सैमसंग का ओरिजिनल किट में लगे होते हैं। इसको भी मैं रखता हूँ। उसके बाद हमारे पास और एक सैमसंग का ओरिजिनल टीवी में लगने वाला ये आईसी है, इसका भी सैमसंग का ही आईसी है, जिसका नंबर है यहाँ पे देखिए T D A nine three eight one P S N three three one seven seven four, यानी कि सत्रह सत्रह चौहत्तर इसका नंबर है। ये भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। उसके बाद ये जो आईसी देख रहे होंगे ये हमारा एलजी का आईसी है, जिसका नंबर आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा T D A one two one three S P S N two three M B five. ये भी आपको ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे बहुत ही कम कीमत के अंदर। उसके बाद अगला जो हमारा आईसी है, इसका ये भी एलजी का आईसी है। एलजी जो हमारा ओरिजिनल टीवी किट होता है उस ओरिजिनल टीवी किट के अंदर ये आईसी लगे होते हैं, जिसका नंबर है T D A one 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 zero five P S N three three A N four. ये जो लास्ट का नंबर है दोस्तों, ये आपको मैच कराना पड़ेगा। अगर आपके टीवी के अंदर कोई भी इस तरीके से नंबर लिखा हुआ है तो आपको लास्ट का जो नंबर है ये एन फोर, यही आपको मैं मतलब मैच करना पड़ेगा। उसके बाद ही आपको जो मेन आईसी को रिप्लेस करना पड़ेगा। उसके बाद अगला जो आईसी है ये भी हमारा एलजी टीवी का ही आईसी है, जिसका नंबर आप देखिए लगभग सेम टू सेम मिलेगा, लेकिन लास्ट का जो नंबर है वो आपको अलग मिलेगा। फिर भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। इसका नंबर है T D A nine three seven zero P S N three A one seven four seven. ये भी एल जी टी वी का हमारा आईसी है। उसके बाद अगला जो आईसी है इसके नंबर देख सकते हो, ये videocon का आईसी है, जो ओरिजिनल videocon का किट होता है उसके अंदर लगे होते हैं, जिसका नंबर है T D A one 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 zero five P S V three three A H six इसका नंबर है। तो इसको भी मैं रखता हूँ। और उसके बाद हमारे पास और भी बहुत सारे कंपनी का जो आईसी है ये भी एल जी टी वी के अंदर लगे होते हैं, L G C R T T V kit के अंदर, जिसका नंबर है T D A nine three four zero P S N three A one nine two three. यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हो और यहाँ पे एल जी लिखा भी हुआ है, तो हमने इसको लिख के रखा हूँ आप लोगों को बताने के लिए कि कौन सा नंबर का आईसी किस टीवी के किट के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगला जो आईसी हमारे पास है videocon का है। ये जो आईसी है दोस्तों, ये videocon ओरिजिनल टीवी किट के अंदर लगे होते हैं और जिसका नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो T D A nine three seven zero P S N three A one nine three two, ये videocon का आईसी है। उसके बाद अगला जो हमारे पास आईसी है, ये जो आईसी है onida का जो ओरिजिनल टीवी होता है उस ओरिजिनल टीवी किट के अंदर इंस्टॉल किया रहता है, जिसका नंबर है T D A nine three seven zero P S N three A one seven one seven, यानी कि सत्रह सत्रह इसका नंबर है। ये भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। उसके बाद अगला जो आईसी है इसका नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो T D A nine three seven zero P S N three A one seven one zero, जो कि ये salora का ओरिजिनल टीवी में लगती है। तो यहाँ पे जितने भी आईसी के बारे में मैं आप लोगों को बताया हूँ, ये सारे आईसी हमारे CRT TV kit के अंदर इंस्टॉल किया रहता है, जो कि हमने salora बताया, videocon बताया, एलजी बताया और उसके साथ साथ हमने सैमसंग भी बताया। तो ये जो कॉमन जो कुछ टीवी है उनसे टीवी के अंदर ये सारे मेन आईसी को इंस्टॉल किया जाता है। उसके साथ साथ बाकी जो हमने तीन चार चाइना टीवी किट के, के बारे में बताया, तो उन चाइना टीवी किट के अंदर बाकी जो ये ये वाला, ये वाला और ये वाला जो आईसी को इंस्टॉल किया रहता है। तो अगर आपको इसमें से कोई भी आईसी को ज़रूरत पड़े तो आप जाके हमारे ऑनलाइन स्टोर से परचेस कर सकते हो। उसके अलावा हमारे पास ये जो दो एस एम डी I C है, इसके बारे में भी इसका नंबर भी आपको बता देता हूँ। ये वाला आईसी हमारा ओनिडा टीवी के अंदर जो लगे होते हैं, जिसका नंबर आपको यहाँ पे साफ साफ दिखाई देगा। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। इसका नंबर है T D A one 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 zero five H N three three M B three इसका नंबर है। और इसके बारे में सारे जानकारी के लिए आप हमारे ऑनलाइन स्टोर को विजिट कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो हमने क्या बताया, ये ओनिडा टीवी किट के अंदर लगाया जाता है। उसके बाद हमारे पास videocon का S M D I C है, ये भी आपको दिखा देता हूँ, इसका नंबर वगैरह आपको दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को इसको जब आप परचेस करोगे आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी हो। तो यहाँ पे देखिए, ये videocon टीवी के अंदर इंस्टॉल किया रहता है आर टू जे दस सत्रह one G A B three one F B. यहाँ पे ये आईसी भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे, जाके आप देख सकते हो और विजिट करके इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। अगर आप इसको परचेज़ भी या ख़रीदना नहीं चाहते हो तो आप जाके देख सकते हो कि कौन सा नंबर का आईसी किस टीवी के अंदर इंस्टॉल किया रहता है। सारी जानकारी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये जो वीडियो है सीआरटी टीवी का मेन आईसी के बारे में आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर इसी प्रकार के वीडियोस को आगे आने वाले दिनों में आप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि किस टीवी कंपनी के अंदर किस नंबर का ई एस टी लगा होता है और वो ई एस टी आपको कहाँ से मिलेंगे, सारे जानकारी आपको दूंगा। तो हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए, आपको आगे आने वाले दिनों में बहुत ही फ़ायदा मिलेंगे। तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर दोस्तों, तब तक के लिए wish you all the best.